तोड़ें विल डिस्केस वर्ट अटॉपिक आवरेज स्पीड जो आप लोग पहले भी पढ़ चुके हैं लेकिन फर्क क्या है आज के टॉपिक में कि आवरेज स्पीड वेन डिस्टंस बिट्वीन दूप इस कॉंस्टाइंट हम आवरेज स्पीड आज में एक फॉर्मुला सब्सक्राइब क्या इस फॉर्मुले के लगा सकते हैं तो समझेगा कि पॉइंट A है और पॉइंट B है यह आपके बीच है ठीक है अगर मैं आपसे कम हूं कि एक व्यक्ति है यह A से B गया है 20 km पर आर के स्पीड से ठीक मात भई और वह B से सीख एक तरह फिर लॉट आया 30 km पर आर में वह तैंसे अपसेंट ट्रावल एक वी विदे स्पीड पर आर अन डिटर्न बैक जरनी विदे स्पीड ओ तो वोट विल बीड़ेश पीड थीपात है तो मैंक्सिम बचे करते हैं वाता है क्या कि टोटल डिस ट्वेंटी प्लस थ अधर इस तरह कितना लगा किटना नहीं है को तुकितना हो गया ट्वेंटी फाइफ त्वीड तू मत्दब 25 इदो पर ऑप जैसे आपने यह किया पूरा आपने गलत कर लिए समझें जैसे आपने टूटल डिस्टींस टाबल अपॉंट टाइम टेकें में आपने क्या माना क आपको जाने में गंटे लगे आने में एक गंटे लगाए और आने में गंटे लगाए तो क्या इस पीद बदल लिए आगी तो ऑगर बदलेकों के अगर दोनों का distance distance constant है तो speed is equal to distance upon time and distance q2 होता i इसा पॉसिबल है क्या नहीं पॉसिबल है तो इसी कॉंसेप्ट में डराइब परूंगा और एक फॉर्मॉला दूगा जो आपको हमें का सब्सक्राइब करते हैं कि हमारे पास दो पॉइंट से ए और भी ए और बी ने क्या है कि जो डिस्टेंस से वह है इस वह चलता है एक्स किलोमेटर पराज से और वह बिटा जब जब एस बीच आता है एक्स किलोमेटर पराज और वापस लॉट कियाता है वी तुछ लॉट कियाता है बाज है स्पीड किससे वाई किलोमेटर पराज से इससे ट्राफिक तो यह चांग है तो इसने टाइम लिया और जब इधर से आ रहा है तो इसने टाइम लिया चाने में अलग समय लगेगा ना यह दिफरेंट हो जाएगा आई मैसको लिख देता हुआ होसा कि let the speed of person from a to b is x km per hour and time taken by कितना टाइम टेके रेट हुआ जब a2 भी गया मान लेजे हमने माना है वहाँ पे t1 second तो t1 t1 second मानने t1 r मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता है अगर आपका मान के रहा तो t1 r मान लेजे ठीक अब मैं मानने का हूँ let the speed दूसरा वाला let the speed of person in the return journey return journey from b to a let's traffic तो उसकी speed होगे माले जो y km per hour and the time taken time taken कितना हो गया will be t2r यह यह वह कांसर क्रेबर कुश्च है कि a इस स्पीड पर गया और b से उस स्पीड रहा तो बताए कि तना स्पीड रहा थे रहा आपको दोनों का स्पीड यह दिया रहा और आपको निकालना होगे अब इस पीड कि इंक बात है ऐसे फिराइब्स और टोटन टाइम टेकन को टाइम अब हैंक टीटर कितना ट्रावब्स फिराव ओऊज़ दिस्ट्रावाल से जाने में और देट ही आने में तोब तो जाए तो इसी तरह में solve कर लेता हूं तो what will be the T1 T1 मतलब क्या है T1 मिन्स time और आपको पता है क्या speed is equal to distance upon time तो time is equal to distance upon speed ठीक बात है तो अगर मैं बहुत T1 मुझे निकालना है अगर A to B जा रहा था तो कितना time होगा देखिए तो time is equal to distance upon speed तो T1 is equal to distance कितना है Z speed कितना इसे गया है X clear होगा है T1 कि लालों कितनी होगी Z upon X दूसरा अगर जब रिटर्न जाए नहीं है वी टू ए आया है तो T2 कितना हो जाएगा आपकर देखिए T2 distance कितना भी है Z कितने speed से return हो रहा है Y तो T2 होगया Z upon Y और T1 होगया Z upon X clear दो लोगो को आई होगे formula में आते हैं average speed में जहां पर लिखा है total distance travel upon total time taken बहुत ध्यांस रहाता है यह average speed का formula है जब distance किया है constant है तो total distance travel कितना हुआ Z गया और Z वापस आया total time taken कितना हुआ पहला time है तो अगर मैं दिख दूँ यहां में T1 प्लस T2 ठीक है अब यहां को और मैं और solve करो तो यह वह जाए कर 2Z upon T1 प्लस T2 कितना जाएगा इसका xy तो अगर LCM इसका xy आएगा तो यह नीचे लिखा जाएगा xy यह कहां गया ऊपर यह बनके बटा तो अगर से कितना आगा है 2xy upon x plus y this is the formula for average speed यह formula क्या होगा आपका average speed का में अगर यहां के बिखनू 2xy upon x plus y this is the formula for the average speed if the distance is constant between two terminal अगर दो terminal के बीच में distance constant है किसी speed से गया किसी speed से आया तो formula क्या बन्दे रहे है 2xy upon x plus y 2xy upon xy जहाँ एक्स की value क्या है x जैसे speed से जा रहा है y किसी speed से return कर रहा है और यह x plus y summation आ रहा है वीडियो को pause करिए दो तीन बार solve करिए और फिर जो problem मुझे comment box से बताइए और चैनल को subscribe करते रहे है एक question आपके book से और और मुझ totally average speed पे dependent है तब average speed निकालना है आपको जब दोनों के बीच के distance constant है जहां आप गये हैं किसी speed से गये थे और वहां से बापा सजय किसी speed से आजे ठीक बात है बहुत ध्यान समझी कि बहुत बड़ सवाल है एक इसके मैं लिखा है most important question क्योंकि जितने भी 90 पर बने है आस तक हर paper में question आता है किसी भी स्कूल का paper होगो all over India में हर जिकर ये paper आने वाला है ये कुछ आने वाला है क्या है अब्दुल बाइड रागेंग स्कूल स्कूल जागा था compute the average speed to be 20 km per hour on his return trip along the same route there is less traffic and average speed is 30 km per hour what is the average speed for the Abdul trip अगर आपको formula बता है average speed का वह वह वाला जिसमें आप पढ़ते है टाइम टेकें तो लगा देंगे 20 plus 30 upon 2 आपका answer आजागा 25 तो तुरंत या answer गलत हो जाएगा clear बात भाई इस question को समझें मैं क्या बोल रहा हूं और इस सवाल को इस सवाल के लिए मैंने एक formula बताया है इसको मैं अगर आपने नहीं देखा है तो आपके आई बटन पर आ रहा होगा वह प्लेइस के नाम और वह वीडियो का जगा वहां जाके आप देख लिजिए तो यह है आपके पॉइंट मांत जी स्कूल है अब्दुल का घर है यह और यह स्कूल है अब्दुल जब यहां जा रहा है देख रहे हैं driving to school school जा रहा है तो इसका speed कितना है 20 km per hour है ठीक बात है और जो यह return हो रहा है इसी से traffic कम रहा होगा तो इसका speed बढ़ गया 30 km per hour तो पूछ रहा है कितना अवरत speed होगा तो भया इसके लिए एक formula ही बनाया है मैंने जो मैं बोला होगा आप उसका derivation ने देखे ह तो उसके लिए formula है आप इस speed का 2xy upon x plus y this is the formula for the average speed ठीक बात है अगर distance constant है तो x का मतलब है जिस speed से गया y है जिस speed से आया तो इहीं होगे बाटए 2 into x, x की value कितनी है आपकी 20, y की speed कितना है 30 upon 20 plus 30 तो ध्यान को करेगा 2 into 20 into 30 upon 20 plus 30 कितना हो गया 50 हो गया एक 0 से 0 cancel हो गया 5, 4 हो गया और यह हो गया 4 तो जाए 8, 8 से जाए 24 तो 24 km per hour is the average speed of the अब्दुल्द दूरिक इंटायर जान्नी प्लेयर है फॉर्मूला यही है 2 x y upon x plus y यह बहुत कम बिचने एक्जाम सो भी आता है तो इसको आप अपर आपको यह नहीं पता है तो आप रोक्षिन कर देंगे तो फिर मैं बोल रहा हूं अगर आपको इस यह नहीं पता है तो आई बटन में जाए और derivation इसका derive करिए बा